manchurian तो हम सभी ने खाई है अलग अलग वैरायटी की और बहुत ही स्वादिष्ट। पर आज हम ट्राई करेंगे कुछ नया, जिसमें हमने सब्जियों का यूज़ नहीं किया है और ये बनती है बहुत स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी। तो कैसे बनेगी, चलिए देखते हैं। Hello friends, Jyoti Rupesh corner में आपका स्वागत है। तो आज जो हम manchurian बनाने जा रहे हैं वो है तरबूज के छिलके की। जी हाँ, आपको लगा ना आश्चर्य, तरबूज के छिलके की manchurian जो कि बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो इसके लिए हमने ये तरबूज के छिलके ले लिए हैं और इसके जो पीछे वाले जो हरे वाले पार्ट होते हैं इसे हमें छील लेना है, क्योंकि ये काफ़ी कड़े होते हैं जिसका यूज हमें manchurian में नहीं करना है। तो ये जो ग्रीन वाला पार्ट है इसे हम छील कर निकाल लेते हैं और बाकी जो पार्ट है उसका यूज़ हम manchurian में करेंगे। तो ये ऊपर वाला भाग बहुत आसानी से छिल जाता है, आप किसी भी चाकू या छुरी की सहायता से इसे पील कर लें। तो ये देखिए हमने इसे छील लिया है और अब हमें इसे कद्दूकस करना है। वैसे तो तरबूज के छिलके की बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, मैंने ऑलरेडी अपने वीडियो में डाल रखी है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो और आगे भी मैं बनाती रहूँगी। तो ये देखिए इसे हमने ले लिया है और कद्दूकस करने वाला ले लिया है और इसी से अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। जिस तरह जब हम पत्ता गोभी की manchurian बनाते हैं तो काफ़ी बारीक बारीक उसे काटते हैं, बस उसी तरह हमें इसे बारीक बारीक कर लेना है। हमें इसे अलग से उबालने की ज़रूरत नहीं है, जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये अपने आप पक जाती है। इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है और ये बहुत ही आसानी से बनती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है और कोई भी इसे बता नहीं पाएगा कि ये तरबूज के छिलके की है, क्योंकि इसमें तरबूज के छिलके का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आता है। सब सोचते रह जाएंगे कि आखिर ये किस चीज़ का manchurian है। तो ये देखिए इस तरह से हमने कद्दूकस कर लिया है और जो बाकी के छिलके हैं हम उसका भी कद्दूकस कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने, हमें जितना बनाना था हमने उतना कद्दूकस कर लिया है। और अब चूंकि इसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है तो हमें पानी को अच्छे से निचोड़ लेना है। या तो आप हाथों की सहायता से प्रेस करके इसके सारे पानी को निकाल लें या फिर किसी सूती कपड़े में इसे रखकर और अच्छे से उसे निचोड़ ले तो सारा पानी बाहर आ जाएगा। तो ये देखिए हमें इस तरह का सिर्फ सूत का कद्दूकस किया हुआ चाहिए। और ये पानी को भी हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम लास्ट में ग्रेवी में यूज करेंगे क्योंकि ये बहुत फ़ायदेमंद पानी होता है। तो अब ये इतना हमने ले लिया है कद्दूकस करके। अब इसमें हम मसाले डालते हैं। तो आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच ही हमने नमक डाल दिया है। नमक वैसे आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। आधा चम्मच ही हमने धनिया पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच ही हमने इसमें गरम मसाला डाला है और आधा चम्मच ही हमने इसमें चाट मसाला डाल दिया है।
और इसी में हम डाल देंगे एक छोटा प्याज बारीक काट के और एक हरी मिर्च। तीखा आप अपने अनुसार रख सकते हैं, अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो तीखा आप ना डालें या फिर कम डालें। और अब इसमें हम यूज करेंगे कॉर्नफ्लोर। शुरू में हम दो चम्मच यूज करेंगे और फिर सारी सामग्री को बहुत अच्छे से मिला लेंगे। अगर इतने में ये अच्छे से बंध जाता है तो हम आगे कॉर्नफ्लोर या मैदा का यूज नहीं करेंगे, और अगर ये नहीं बनता है तो फिर हम दो चम्मच मैदा का भी यूज करेंगे। तो एक बार आप इस तरह से पहले सारी सामग्री को मिला लें। आप चाहे तो इसमें एक उबला आलू भी मैश करके डाल सकते हैं, इससे ये बहुत अच्छी तरह से बन जाएगा। तो चूँकि ये अच्छे से लोई नहीं बन रही है तो हम इसमें दो चम्मच मैदा डालेंगे। इससे जो है ये हमारा बंधने लगेगा और कोफ्ते का आकार ले लेगा। हमने दो छोटे चम्मच से मैदा भी ले लिया है और अब हम इसे काफ़ी अच्छी तरह से मिला लेंगे और जिस तरह कोफ्ते होते हैं उस तरह बना बना कर रख लेंगे। सारी सामग्री को बहुत अच्छे से आप मिला लें, चूँकि इसमें पानी पहले से मौजूद होता है तो आप ऊपर से पानी का यूज़ ना करें। तो ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से बंधने लगा है। तो अब हम इसमें और कोई भी चीज़ नहीं डालेंगे और इस तरह कोफ्ते बना बना कर एक अलग प्लेट में रख लेते हैं। कोफ्ते आप अपने साइज के अनुसार बना सकते हैं, बड़े या छोटे। तो ये देखिए इस तरह हमने सारे कोफ्तों को बना लिया है और अब हमें इसे करना है फ्राई। तो एक पैन हमने चढ़ा लिया और उसमें डाल देंगे हम तेल। ये सरसों का तेल है। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो मीडियम आंच पर हम सारे कोफ्तों को गोल्डन फ्राई होने तक तल लेंगे। तो तेल हमारा गर्म हो चुका और एक एक करके हम कोफ्तों को डाल देंगे। आप एक बार में ही सारे कोफ्ते ना डालें वरना चलाने में दिक्कत होगी। तो इस तरह थोड़े थोड़े कोफ्ते डालते जाएं और जब ये फ्राई होते जाए तो फिर अगले कोफ्ते को डाल दें। जब ये एक तरफ से हल्का सा सिक जाए तो आप धीरे धीरे इसे पलट दें। तो एक तरफ से हल्का हल्का सिक चुका है तो हम सारे कोफ्तों को धीरे धीरे पलट देते हैं और फिर गोल्डन फ्राई होने तक इसी में पकने देते हैं। तो ये देखिए ये बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स ये जो तरबूज के छिलके के एक तरह से पकौड़े भी बन गए। आप चाहे तो एज ए स्नैक्स इसे खा सकते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट लगती है क्योंकि हमने इसमें ऑलरेडी सारी सामग्री डाल रखी है, तो ये ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। पर चूँकि आज हमें इसे कोफ्ते बनाने हैं तो हमने जो तेल फ्राई किया था उसी को हमने कम कर लिया है और थोड़ा सा तेल रहने दिया है। और इसी में हम डाल देंगे अदरक और लहसुन को चॉप करके और एक हरी मिर्च को हमने ले लिया है।
और एक प्याज को बारीक काट के ले लिया है। और अगर आपके पास शिमला मिर्च हो तो आप उससे भी ले लें, क्योंकि मेरे पास नहीं थी तो हमने नहीं ली है। और इसे अब हल्का सा ही भूनना है। तो प्याज हमारा जब तक भून रहा है तब तक हम क्या करते हैं कि एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को ले लेते हैं और उसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालकर एक बैटर तैयार कर लेते हैं, ताकि ग्रेवी में जब हम इसे डालें तो ग्रेवी हमारी काफ़ी गाढ़ी हो जाए। तो फ़िलहाल हम ये बैटर बनाकर अलग रख लेते हैं। तो ये देखिए कॉर्नफ्लोर बहुत अच्छी तरह से घुल जाता है और इधर हमारा प्याज भी फ्राई हो चुका है। हमें हल्का ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। और अब इसमें हम डाल देते हैं चिली सॉस एक चम्मच, ये ग्रीन चिली सॉस है और ये सोया सॉस है, सब हमने एक एक चम्मच डाला है। और ये टोमेटो केचप है, इसे हमने दो चम्मच डाला है। और ये विनेगर है, इसे भी हम एक चम्मच डाल देंगे, इससे खटास आती है और काफ़ी अच्छी भी बनती है। सॉस में आपके पास जो अवेलेबल हो आप उसे डालें, जो ना हो उसे स्किप कर सकते हैं। और इसी में हमने डाल दिया आधा चम्मच काली मिर्च, इसे अच्छे से हमने कूट लिया है दरदरा और डाल दिया। आप चाहे तो पाउडर भी यूज कर सकते हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च कलर आने के लिए, क्योंकि हमने तीखे के लिए हरी मिर्च का यूज ऑलरेडी कर रख कर रखा और हमें इसे ज़्यादा तीखा नहीं बनाना है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो आप लाल मिर्च का यूज़ भी कर सकते हैं। अच्छे से एक दो बार इसे चला लें। और अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी डालकर अच्छे से चला लें। आँच को हमेशा आप मीडियम रखें, तेज़ आँच पर मसालों को ना भूनें। और जो पानी हमने शुरू में रखा था ना तरबूज के छिलकों का निचोड़ कर, उसे हम डाल देंगे। हमने बोला था कि हम इसे फेंकेंगे नहीं, ग्रेवी में यूज़ करेंगे, तो इसे ही हमने ग्रेवी में यूज किया। ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। और अब जो कॉर्नफ्लोर हमने घोल कर रखा था उसे डाल देंगे। इससे जो ग्रेवी है बहुत गाढ़ी हो जाती है। ये तुरंत ही गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि जब हम कोफ्ते डालेंगे तो कोफ्ते भी काफ़ी पानी को सोखते हैं। तो इस तरह से पानी डालकर आप थोड़ा सा इसमें एक उबाल आने दें और तभी कोफ्तों को डालें। तो आप देख रहे हैं ग्रेवी कितनी गाढ़ी है, आप अगर चाहे तो थोड़ी पतली कर सकते हैं। तो इस तरह से चलाते रहना है। इसमें तुरंत ही एक उबाल आ जाता है। तो ये देखिए इसमें उबाल आ चुका और अब हम अपने कोफ्तों को इसमें डाल देते हैं और अच्छे से सारे कोफ्तों को ग्रेवी में मिला लें। बहुत ही हल्के हाथों से मिलाएं। ये देखिए एक भी कोफ्ते इसमें टूटेंगे नहीं, क्योंकि बहुत अच्छी तरह से हमने फ्राई कर लिए हैं।
कोफ्तों और ग्रेवी को आपस में काफ़ी अच्छी तरह से एक से दो मिनट तक इसी तरह चलाते हुए मिलाएँ ताकि जो ग्रेवी का जो स्वाद है वो कोफ्तों के अंदर चला जाए। और अगर आपके पास धनिया पत्ता हो और हरे प्याज के पत्ते हो तो आप ऊपर से गार्निश कर सकते हैं। इसे आप रोटी, चावल, पराठे, पूरी किसी के भी साथ खा सकते हैं, इसे सफ़र में ले जा सकते हैं या फिर टिफ़िन में भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, ये हमारे तरबूज के छिलकों की कोफ्ते और manchurian तैयार है, जो कि बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। एक बार आप इसे ट्राई करें, ये आपको अलग ही टेस्ट देंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले, लाइक और शेयर का बटन भी दबा दें। और ऐसी और भी रेसिपीज़ देखने के लिए बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। और ये देखिए, ये टेस्टी लाजवाब तरबूज के छिलकों की manchurian, जो कि आपने शायद कभी नहीं खाई होगी, इसे ज़रूर इंजॉय करें। Thank you.